वो जो इलाका जो अमेरिका है कब जा में है पहला दूसरा और किस्तरा कमिन देले वह आगे पता चलेगा हूँ एम आए एंड तो दोस्तों हमारा ब्लोग अभी शुरुआ यहां कैलास नगर डिलिया से और अभी हम जा रहे है पहाड की हो देखते आगे का नजारा क्या होता ह हाला कि भी सासा राम का वेदर कंडिसन इतना ज्यादा बुरा है अपने मैक्सिमम लिमिट से भी उपर आ चुका है जो की बहुत ज्यादा एक्क्रिमली पूर कह सकते हैं तो मैं सासा राम के सारे लोगों से यह रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जितना ज्यादा ज्यादा होता कि अपने घर में रहें और वैसे भी कोरोना का एक अलगी वर्जन प्रकट हो रहा है हार दिन जिसका नाम ओमली कॉरन है आप लोग भी जानते होंगे तो आपके पास दो रिजन है घर वे रहने का पहला कोरोना और दूसरा यह सासा राम का पॉलिशन का कंडिशन दोस्तों यहां से आगे जाएगा तो पाइलेट होगा आपको वह पाइलेट होगा का मंदिर दिख रहा होगा बठ हम लोग उदर नहीं जा रहे हैं फिलाल हम लोग जा रहें प लोग के लिए इतने मैनत की जा रही है आप लोग का फॉज बंदा है कि हमारा वीडियो ज्यादा ज्यादा लाइक से और सब्सक्राइब हमारा चैनल वह इस बात को हमें से ध्यान में रखिएगा दोस्तों आपने अगर आप साजा राम के हो या आसपास के भी हो तो कभी न यही एस्वी जान कोलेज में मैं ट विल्थ का एक जाम दिया था तिर संकर के हूं तो इसी में सेंटर देता है और बी एसी फर्स्ट गेजुएसं का फस्ट एर का तो यह है माउंटें चंतन सहीर और अभी यह मस्त रोड अब थोड़े ही तेरो में आप रोडी के स्टार्ट और यह एक रास्ता चला जाएगा सासा राम के अंदर कादिर गंज चोक बजाट और यह जाता है तारा चेंटिंग और यहां पर स्टार्ट होती है ओप रोडिंग चल सहीर माउंटें का वह एक किर में लभाई पीछे पागर और प्रासुकर में आप रोडिंग पोड़ी ज राइविंग नहीं आता है बड़ आइड कोई से काफी बार भार का चुका है तो यह कोई बड़ा ही सुली है तो रिस्क लेना सही नहीं है अभी यह देखिए एकदा मस्त संसहीद की गोद में जाते हुए यहां पर फोटो लेला प्रोप दिव और यह है माउंटें करी तार अब जल्दी बोल कल सुबे पनवेल निकल ला है दोस्तों अभी हमसे बाया है चंद सहीद के पहाड के बगल में हाला कि ज्यादा बगल नहीं आप देख सकते हैं चंद सहीद पहाड को यह नहीं है बस चंद सहीद कर बंदीफ हड़ा उपर में देखेगा जिसका प्लगुस आपको मंदीफ ही दिखेगा उसके गाड़ी महां पर लागा है अभी हम लोगने नोटिस किया कि मंदीफ का बाइक कर अड्रेस को अपकी यह तक नाच कर रहा है और ऐसा होना चिए एक प्रोपेशनल ब्लॉगर के तोर पे काफी चीज़ों कुम्पेट्टन करना पड़ता ह हमारा प्लान था उस पहार पर जाने के लिए एक दम उपर महां पर एक सिव जी का मंदीर जो की काफी पूराना है यह काफी लोग यह चंदा सहीद माउंटेन है हिंडू धार्मी का नुशार काफी इसका मिश्टिरी है काफी इतिहासिक टाइप का कुछ जादा इतिहासिक पढ़े हैं लेकिन भूल जाते हैं आप इसको रिसर्च कर सकते हैं अगर आपको इन्टेश्ट है तो अब अब इस चंदन सहीद पहाड के गुद में जा रहे हैं गम नज्दीक और वहाँ पर कुछ बैठेंगे वर्क है उसको कम्प्रीट करने के बाद सिनिमेटिक सोट एंड कुछ अमेजिक सूट्री को सकता है कर ले इस ब्लॉक के लिए कौन सा रूट है किलियर पता नहीं है बड़ छट समय सा इस सहीद को देखते थे हैं अलागे इस बहुत में दूसरका बाद जा रहे हैं चसहीद केड़ा मांटकें के नंडिक इससे भी पहले जा चुके हैं परवली के महिंदा में में रूट कौन सा है यह भी फाइंट नहीं कर पा रहे हैं देखिए कौन सा ले जाता है तोड़ा इस च्रगल करेंगे फूरा का फूरा ओफ रोडिंग हो गया यार तो गंगा पड़ेगा सहीद है तो फूरो प्रो प्रो अखा तो अलाब हाँ हां हां है कि और आगे से सिथे जए सिथे है अब तर ना लोडियों लडियों हम थोड़ी से उफ रोड़िंग करने के बाद अभी भी मिट्टी करोड है आगे की देखेंगे और यहाँ पर यह एक नदी था इसमें उतरेंगे तीर से एक बड़ा उफ रोड़िंग बरसात में से पानी भर जाता होगा अमेजिंग से इन दिस वीडियो यू के वाच एंड इंज्वाय सासा राम का ओफ रोड़िंग माउंटें चंसही तरफ के यहां पर क्या बोले ब्लोगर है ही नहीं तो क्या बोले बोलो जो बजस्ती बना रहें बस लूब देखेंगे क्यो क्यों आज तक चलता रहता है बस ऐसा ही नॉर्मिल ही उसको मतलब केप्चर किया थे ब्लोग के दिरिष्टी से भी नहीं और आज तक चल रहा है पचास एर भी चला गया वह जंडा अगर आप द्यान से देख़ो तो आपको लगए अमेरिका का है हो जंडा कि किसी जमाने में अवेरिका का अपजर आओ यह है कि है और तो कभी अकले ब्लोग में हो सकता है हम लोग उपर चड़े और आपको जो फाइनली हम लोग यहां पर आगे अप्टशा झाल झाल काफी देर और पूरी दूपर घूमने के बाद अब हम लोग को साहद घर जाना होई कि बहुत सारी चीज़े हैं जो पैड़निक परियाज के ब्लॉक के करां और यहां मंदिप का भी कुछ काम चल रहा है वह भी साहद कुछ दिर में फिनिस करेगा मंदिप क्या करना चाहिए तो ब्लॉगिंग मेरा यह फर्ष्ट कोई प्रफेशन नहीं है कि काफी अच्छा लगा च्छा सहीद के गोदुम बैठकर वह यहां पर बहुत सारा बात प्रिचार हुगा और यहां पर फ्रेंड्सर के लिए काफी यह तो इलेक्टोनिक डिपार्टमें से रिलेट करते हैं अब क्या बोल सकते हैं ब्लोगर रहते तो कुछ अच्छा बात बताते हैं ब्लोगर यह चौथा परफेशन है मेरा पहला दूसरा किस तरह कमिना देले हुगा पता चलेगा हुग हैं यह ब्लोगिंग फोट परफेशन है तो यहां पर यह ब्लेंगे और अगली बार अगली बार ज्यादा पर जाएंगे हम लोग आपको जो इलाका जो अमेरिका के कब्जा में है उसको अजात करवाएंगे है मेरिका के कब्जे से अब हम लोग है घरवापी की ओर और इसके मिलते हैं आप सबसे में एक्स ब्लॉग में तेज़िए यह हमारे इस्टूर को सब्स्क्राइब कीजिए लाइक कीजिए और ज्यादा जड़ ऑषर कीजिए और जड़ांगे की खराइब की खराइब कीजिए